Hello everyone, welcome back to Shazil sir classes. क्या हाल चाल है आप लोगों के? मुझे पूरी उम्मीद है यार बढ़िया होगे और जितना भी अब तक पढ़ाया है वो सब आपने पढ़ ही लिया होगा। आज हम टेंथ का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, या फिर ये कहूँ टेंथ का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, जिसका नाम है आपका carbon एंड कंपाउंड। तो जो मैं आपको बताऊंगा उसको अच्छे से रिवाइज करना, नोट्स अच्छे से बनाना, सब कुछ आपके समझ में आ ही जाएगा। अब सुनो ध्यान से, इसमें जो बुक्स में पहला टॉपिक है वो है carbon के एलोट्रॉप्स के बारे में, लेकिन हम यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होती है, ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होते हैं, फिर हम डिस्कस करेंगे IUPAC naming of compound, और ऐसे ऐसे हम चीज़ें डिस्कस करते जाएंगे। तो चलो लेक्चर अपना स्टार्ट करते हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होती है। तो बताओ बच्चों, लकी बताएं आप कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या होती है। तो सुनो ध्यान से, the branch of chemistry that deals with study of organic compound. Clear है बात? केमिस्ट्री की वो ब्रांच जिसमें हम क्या करते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्टडी करते हैं। केमिस्ट्री की वो ब्रांच जिसमें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्टडी करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। बात समझ में आ गई? अब बात यह आती है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते क्या हैं। तो बेटा समझें आप, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की आपकी दो डेफिनेशन है, एक पुरानी एक नई। तो पहले हम जानते हैं कि ओल्ड डेफिनेशन क्या थी, फिर हम जानेंगे कि न्यू डेफिनेशन क्या है। तो सुन लें आप ध्यान से। पहले ये माना जाता था कि वो कंपाउंड जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से ड्राइव किए जाएं, लिविंग ऑर्गेनिज्म के सेल से ड्राइव किए जाएं, उसको हम बोलेंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो देख लो यहाँ पर, पढ़ लो ज़रा, compounds that are obtained from cells of living organism are called organic compound. बात समझ में आई? और ये कहा जाता था कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को लैब में नहीं बनाया जा सकता। इस बात का फ़ायदा उठाया एक साइंटिस्ट ने जिसका नाम था बर्जेलियस। इन्होंने क्या करा, इस बात पे पूरी एक थ्योरी ही दे दी कि भाई organic compounds are due to vital force, खुदा की तरफ से हैं, वो कुदरती हैं, उसको लैब में नहीं बना सकते। तो ये कूद गए बीच में और nine, one eight zero nine में इन्होंने अपनी थ्योरी दी, जिसको बोला गया वाइटल फोर्स थ्योरी। और वाइटल फोर्स थ्योरी में यही कहा गया कि organic compounds are due to vital force, इसको आप लैब में नहीं बना सकते। देख लो, organic, according to this theory organic compounds are only due to vital force naturally, that is naturally form in the cell and it is impossible to prepare them in laboratory. बात समझ में आ गई? लेकिन एक शख्स थे जिनको उनकी ये बात ज़रा भी पसंद नहीं आई, बुरी लग गई, दिल पे लग गई। उन्होंने क्या कहा, वो कौन थे? वो थे फ्रेंच साइंटिस्ट वुलर। तो वुलर ने क्या कहा आपका कि भाई मैं तुम्हें गलत साबित करूँगा कि तुम्हारी बात गलत है, मैं इतनी मेहनत करूँगा जितनी तुम लोग करोगे। इन्होंने उससे कहीं ज़्यादा मेहनत करी और इन्होंने कहा कि मैं ऑर्गेनिक कंपाउंड को लैब में बना के दिखाऊँगा। आई बात समझ में? हो भी गया ऐसा भाई। कब हो गया? 1828 में। तो देखें आप, वाई वॉज इट डिस्कार्डेड? तो उनकी जो थ्योरी थी, किसकी? बर्जेलियस की जो थ्योरी थी वो फेल हो गई। किसने करी? किसने करी? वुलर ने करी। कैसे करी? वुलर ने एक ऑर्गेनिक कंपाउंड को लैब में बना लिया by the help of inorganic compound. सुन लो ध्यान से, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड था आपका, ये था आपका अमोनियम, क्या था बेटा दोबारा बोलो, अमोनियम कार्बोनेट। ये था आपका नॉट कार्बोनेट, ये था आपका अमोनियम साइनेट। अमोनियम साइनेट के अंदर रीअरेंजमेंट रिएक्शन हुई और वो कन्वर्ट हो गया किसके अंदर बेटा? वो कन्वर्ट हो गया यूरिया के अंदर। ये यूरिया और ये लैब में बन गया और ये पहला लैब में बनने वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड है। कौन सा है? ये है यूरिया। तो याद रखो, पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड लैब में किसने बनाया? बताओ जल्दी, किसने बनाया? अंबर बताइए आप, किसने बनाया? ये बनाया आपका वुलर ने। कौन सा बना? यूरिया बना। किससे बना? अमोनियम साइनेट से बना। आई बात समझ में? बड़े खुश, इनसे कहा देखा भाई मैंने कहा था बना के दिखाऊँगा, बना दिया। अब अंदर की बात तुम्हें मैं बताता हूँ, ये गलती से बन गया था, वुलर साहब ने कोई सी मेहनत नहीं करी। हुआ क्या, वो एक बार इस कंपाउंड, इस इनऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, इसको लैब के कबर्ड में रखा भूल गए। कुछ टाइम बाद देखा तो वहाँ से यूरिन की स्मेल आने लगी। सोचा इन्होंने कि भाई यहाँ कौन सुसु करके जाएगा, कोई था नहीं। फिर क्या करा उन्होंने, जिस बीकर से वो स्मेल आ रही थी उसका एनालिसिस किया, टेस्ट करा तो पता चला उसके अंदर यूरिया बन चुका है। जी हाँ, तो जो पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड था वो एक्सीडेंटल बना था। और यही रीज़न है कि पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड बनने के 10 साल बाद दूसरा बना। 10 साल तक ऑर्गेनिक कंपाउंड लैब में फिर नहीं बना। लेकिन हाँ, एक बार इससे ये प्रूफ हो गई कि बनाया जा सकता है ऑर्गेनिक कंपाउंड को भी लैब में। आई बात समझ में? शाबाश। तो याद रखना कि वाइटल फोर्स थ्योरी क्या थी, किसने दी थी, डिस्कार्ड किसने करा, पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा था, किससे बना था। बात समझ में आ गई? चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन ये भी आपके दिमाग में आएगा कि सेकंड ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा था जो लैब में बना? कोई नहीं बताता, हम बता देते हैं आपको। तो जो सेकंड ऑर्गेनिक कंपाउंड था जो लैब में बना था वो था आपका एसिटिक एसिड। ये बाकायदा बनाया गया, इंटेंशनली बना हुआ पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड एसिटिक एसिड है। लेकिन वैसे ये लैब में बनने वाला सेकंड ऑर्गेनिक कंपाउंड है। किसने बनाया था? ये वुलर्ड ने नहीं बनाया था, ये बनाया था आपका कोलबे ने। तो याद रखें आप, ये कोलबे ने बनाया था। बात समझ में आ गई, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक। अच्छा, उससे पहले आप रह गई बात, मॉडर्न डेफिनेशन सुन लो भाई। अब मॉडर्न डेफिनेशन क्या कहती है? पुरानी डेफिनेशन तो हो गई फेल कि लैब में नहीं बनाया जा सकता, सिर्फ किससे मिलेगा हमें, लिविंग ऑर्गेनिज्म से मिलेगा। वुलर्ड ने ये बात फेल कर दी। अब मॉडर्न डेफिनेशन आती है। मॉडर्न डेफिनेशन ये कहती है बेटा, hydrocarbon and its derivative are called organic compounds. बात समझ में आई? हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो, compounds of carbon and hydrogen only, जिसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन हो वो क्या होगा आपका हाइड्रोकार्बन। अब सुनो भाई, सुनो ध्यान से, अगर आप H निकाल दो यहाँ से, अगर आप हाइड्रोकार्बन में से H निकाल दो और कोई भी दूसरा एटम लगा दो, तो ये बन गया आपका C H three C L. तो जी हाँ, ये हो गया हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव। अब हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव से आप एक और H निकाल दो, यहाँ पर क्या बना आपका C H two C L two, ये भी हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव है। आई बात समझ में? तो जितने भी हाइड्रोकार्बन होंगे वो सब ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं, और हाइड्रोकार्बन के जो डेरिवेटिव हैं, आपने H निकाला और यहाँ आपने OH लगा दिया, ये बन गया आपका C H three O H, ये भी ऑर्गेनिक कंपाउंड। आपने क्या करा, एक और H निकाला यहाँ से, अब आपने यहाँ NO2 लगा दिया, तो पूछा गया क्या ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है? बिल्कुल है। जितने भी कंपाउंड हाइड्रोकार्बन से बनेंगे वो सब ऑर्गेनिक कंपाउंड होंगे। आई बात समझ में? ये क्या था आपका हाइड्रोकार्बन, ये भी, ये इसकी जगह अगर आपने लिख दिया सी टू एच फाइव, जिसमें भी Carbon और हाइड्रोजन है वो सब क्या है आपके हाइड्रोकार्बन। जिसमें भी Carbon और हाइड्रोजन है वो होंगे आपके हाइड्रोकार्बन, और उनसे जो भी बनेगा ये सब कंपाउंड, ये सब कंपाउंड क्या थे बेटा? ये थे आपके हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स, ये थे आपके हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स। बात समझ में आ गई? हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स क्लियर हो गई तक बात? चलो मॉडर्न डेफिनेशन भी समझ में आ गई, ओल्ड डेफिनेशन भी समझ में आ गई। अब बात करेंगे classification of organic compound. Classification of organic compound देख लो ध्यान से। यहाँ हम लिखते हैं आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड, ये हमने लिखा बेटा ऑर्गेनिक कंपाउंड, दिख रहा होगा सबको।
ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को दो पार्ट में क्लासिफाई करा गया है। पहला किसमें? पहला आपका है open chain, open chain, open chain को और क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम बोलते हैं एसाइक्लिक। एसाइक्लिक मतलब विदाउट साइकिल, और इसको हम बोल देते हैं आपका एलिफेटिक। इसको हमने बोल दिया आपका एलिफेटिक। और सेकंड क्लासिफाई करा गया इसको आपका साइक्लिक। साइक्लिक, साइक्लिक को क्या बोलेंगे और? क्लोज चेन, क्लोज चेन। बात समझ में आई बेटा यहाँ तक ये? अब इसके बाद इसको भी दो पार्ट में करा गया। कैसे करा गया आगे आते हैं, अभी पहले समझ लो फिर आगे बढ़ेंगे। तो देखें आप बेटा ध्यान से। तो पहले हम बात करने वाले हैं इसके अंदर आपका फर्स्ट हम बात करेंगे एसाइक्लिक, एलिफेटिक और ओपन चेन कंपाउंड। ये क्या होते हैं? जो आपके ओपन हो, नाम से क्लियर है, इतना तो तुम समझते होगे, जो क्लोज ना हो ओपन हो, वो क्या होंगे आपके ओपन चेन कंपाउंड या एलिफेटिक कंपाउंड। एग्जाम्पल देखो, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये लिखा सी एच थ्री, ये लिखा यहाँ पर मैंने आपका सी एच टू, ये लिखा सी एच थ्री, ओपन है तो ये भी आपका एलिफेटिक हो गया। यहाँ पर लिखा मैंने आपका C H three C H, यहाँ लिखा मैंने सी एच थ्री, ये भी ओपन है तो ये भी आपका एलिफेटिक हो गया। डिफरेंस क्या है? ये पूरी एक चेन थी, ये पूरी एक चेन थी, इसको बोलेंगे स्ट्रेट चेन, बट यहाँ पर इसके ऊपर जाके ये सी एच थ्री बैठ गया, इसको बोलेंगे ब्रांच। ये चेन, चेन पे क्या लग गई? ब्रांच। तो ये जो आपके एलिफेटिक कंपाउंड होते हैं ये ओपन चेन भी हो सकते हैं और ये ब्रांच चेन भी हो सकते हैं। तो देखें आप, the compounds, the, the carbon atoms are present in form of an open chain, this chain either be straight और ब्रांच्ड। बात समझ में आ गई? अब सुनो बेटा, these, these were initially known as aliphatic compound. सुनने वाली बात है, इन्हें एलिफेटिक कंपाउंड बोलते थे इनिशियली। क्यों बोलते थे? क्योंकि ये आपके मिले थे किससे? एनिमल एंड वेजिटेबल फैट से। इनका नाम इसलिए एलिफेटिक था। था क्या है मतलब, ठीक है। अब ये आपके दो टाइप के होते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। वापस आते हैं, अभी हमने क्या कहा था आपका एलिफेटिक तो समझ में आ गया होगा। एलिफेटिक दो टाइप के थे आपके, कौन कौन से थे बेटा? सैचुरेटेड, सैचुरेटेड और सेकंड कौन से बताए, जल्दी बताएं आप। सेकंड था आपका अनसैचुरेटेड। बात समझ में आ गई बेटा, सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड, ये दो टाइप के थे आपके। क्या होते हैं वहीं समझते हैं नेक्स्ट पेज पे जाके, तो सुन लें आप ध्यान से।
वो कंपाउंड बता, पढ़ लेना, मैं बता दे रहा हूँ, वो कंपाउंड जिसमें carbon carbon के सिंगल बॉन्ड हो। जी हाँ सुन लो ध्यान से, मैं सिर्फ carbon carbon की बात कर रहा हूँ। वो सारे कंपाउंड जिसमें carbon carbon में सिर्फ सिंगल बॉन्ड है, कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, कोई भी ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, वो सब क्या होंगे आपके? वो होंगे आपके सैचुरेटेड कंपाउंड। जी हाँ सुने आप, यहाँ देखो, अपने आंखों का इस्तेमाल करो और देख के बताओ कोई डबल बॉन्ड है? नहीं है। कोई डबल बॉन्ड है? नहीं है। तो ये सैचुरेटेड है। अब सैचुरेटेड होंगे कौन कौन से? सैचुरेटेड आपके होंगे एल्केन, एल्केन और एल्केन के डेरिवेटिव्स। एल्केन क्या होता है बेटा? वो सारे कंपाउंड जिसका general formula C N H two N, वो कंपाउंड जिसका general formula C N H two N plus two होता है, वो क्या होते हैं बेटा? ये सब होते हैं एल्केन। कोई भी कंपाउंड अगर इसको फॉलो करता है इस फॉर्मूले को, एन क्या है? एन तो समझ गए होगे, एन है नंबर ऑफ carbon. अब यहाँ देखो नंबर ऑफ carbon कितने थे आपके? नंबर ऑफ carbon थे तीन, काउंटिंग तो आती होगी, गिन लो। अगर तीन carbon है तो एच कितने होने चाहिए? एच होने चाहिए three two the six plus two eight. Count कर लो यहाँ पर, सी तीन है और आपके एच कितने हैं? एट हैं। तो ये आपका एल्केन था। तो जितने भी एल्केन हैं वो सब आपके सैचुरेटेड हैं। और एल्केन के डेरिवेटिव, डेरिवेटिव का मतलब क्या हो गया? देखो यहाँ पर ये लिखा मैंने सी एच थ्री और यहाँ लिखा मैंने सी एच टू और ये लिखा मैंने सी ओ एच। इधर देखो ध्यान से, कोई भी गलती से ये मत कह देना कि ये अनसैचुरेटेड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है वो carbon ऑक्सीजन में है, बट carbon carbon में सब के सब सिंगल बॉन्ड हैं। तो क्या चेक करना है हमें? हमें चेक करना है carbon carbon के बॉन्ड। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आई। तूर, बात समझ में आई आपके? क्या कहा मैंने कि carbon carbon में सिंगल बॉन्ड है तो वो आपका सैचुरेटेड होगा। इन सब के अंदर carbon carbon के सिंगल बॉन्ड है, बट यहाँ carbon ऑक्सीजन में मल्टीपल बॉन्ड है, तब भी ये सैचुरेटेड है। हमने यहाँ लिखा ये carbon carbon में सिंगल बॉन्ड है, बट carbon नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड है, इसीलिए ये सैचुरेटेड है। अनसैचुरेटेड क्या होंगे? जिसमें कम से कम एक carbon carbon मल्टीपल बॉन्ड हो। एग्जाम्पल एल्कीन्स, एल्काइंस और इनके डेरिवेटिव्स। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा C N H two N plus two, ये not plus two, plus two क्यों लिख दिया भाई, कैसी बातें कर रहे हो, प्लस टू नहीं आएगा। तो देखो यहाँ पर ये C N H two N, ये हो गया आपका एल्कीन्स। एग्जाम्पल देखें आप, मैंने यहाँ पर लिखा C H two double bond C H two, double bond दिख गया आपको? अगर आंखों से ही दिख रहा है, आंखों ही आंखों में बात अगर हो रही है तो बात ही क्या है। लेकिन अगर आपका ऐसे लिखा हुआ है C six H twelve पूछा जा रहा है कि ये सैचुरेटेड होगा या अनसैचुरेटेड तो आप देखें सी कितने हैं? सिक्स और जस्ट डबल क्या है उसकी हाइड्रोजन तो इसका मतलब ये क्या होगा आपका? एल्कीन हो गया। और एल्कीन क्या होगा आपका बेटा? एल्कीन होगा अनसैचुरेटेड सारे एल्कीन्स अनसैचुरेटेड हैं। एक भी मल्टीपल बॉन्ड अगर एक भी मल्टीपल बॉन्ड डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड तुम्हें मिल गया Carbon Carbon में तो वो क्या होगा? अनसैचुरेटेड ऐसे ही मैंने यहाँ पर ये लिखा सी है, ये। अगर ट्रिपल बॉन्ड है ट्रिपल बॉन्ड वालों को हम क्या बोलते हैं? एल्काइन एल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है बेटा? C N H two N minus two ये आपका एल्काइन का फॉर्मूला होता है। सबको पता होगा, नहीं पता होगा तो आगे पढ़ेंगे वैसे भी। लेकिन अभी तुम्हें देख ही रहा होगा सी कितने हैं? दो एच भी कितने कितने हो जाएँगे आपके? टू तो ये एल्काइन का फॉर्मूला हो गया। अभी देखो मैंने यहाँ पर लिखा ये C H two double bond C H C O H आपसे पूछा जा रहा है सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड हमें इससे मतलब ही नहीं है। हमें इससे मतलब है। Carbon Carbon में डबल बॉन्ड आ गया तो मतलब अनसैचुरेटेड उम्मीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आ गई होगी कि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड क्या होते हैं। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं आपका close ring close compound close chain compound ring compound cyclic compound तो सुन लो ध्यान से बेटा। ऐसा सुनने आप ध्यान से, ये भी दो टाइप के होते हैं। पहले हम इसमें वापस आते हैं आपके। ये जो क्लोज चेन हमने लिखे हैं, ये भी दो टाइप के होते हैं। कौन से? एलिसाइक्लिक एलिसाइक्लिक और आपका एरोमेटिक। एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक। क्या क्या होता है समझ लो उसके अंदर अभी। एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक। एलिसाइक्लिक क्या होते हैं उसके लिए हमें जाना पड़ेगा नेक्स्ट पेज पर। आ जाओ बच्चा पार्टी। एलिसाइक्लिक का मतलब वो, अगर हम एलिफेटिक कंपाउंड को रिंग में कन्वर्ट कर दें, जो एलिफेटिक थे, हमने क्या करा, उसकी चेन बना दी, हमने उसकी रिंग बना दी, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम उन कंपाउंड को हम बोलेंगे एलिसाइक्लिक। नहीं समझे तो आप समझोगे ध्यान से। देखो यहाँ पर मैंने यहाँ लिखा आपका सी एच थ्री, यहाँ लिखा मैंने आपका ये सी एच टू और ये लिखा आपका सी एच थ्री। अगर मैं क्या करूँ बेटा, यहाँ पर इसकी एक वैलेंसी फ्री कर दूँ, हाइड्रोजन निकाला मैंने यहाँ पर, ये सी एच टू, मैंने क्या करा यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन निकाल दिया, दोनों की एक एक वैलेंसी फ्री हो गई। Carbon की चार वैलेंसी होती हैं, दोनों की एक एक वैलेंसी फ्री, इसको इससे जोड़ दो यहाँ पर, तो ये क्या बन गया आपका, अब ये आपका बन गया एक ट्रायंगल टाइप की रिंग। समझ में आ रही है बात, समझे कि नहीं? ये हो गया। इसको आप ऐसे भी लिख दो तो कोई आपसे कुछ नहीं कहेगा, इनफैक्ट ये आपको ऐसे ही मिलेगा। इसमें देखें आप सी कितने हैं, सी थ्री हैं, एच कितने हैं, सिक्स हैं। तो यहाँ पर जो हमने नहीं दिखाया वो सब क्या थे, हाइड्रोजन थे। तो याद रखो बेटा ये बात, जब भी हम ऐसे दिखाते हैं तो जहाँ पर बैंड होगा वो Carbon और हाइड्रोजन को नहीं दिखाया जाएगा। तो यहाँ पर सब क्या थे आपके, हाइड्रोजन थे। बात समझ में आ गई? आगे देखो अब जरा, मैंने लिखा ये ये भी आपका, ये कितने carbon है यहाँ पर? चार carbon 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 carbon, ring है। यहाँ क्या होंगे आपके हाइड्रोजन, यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन। दो हाइड्रोजन क्यों लगाए जा रहे हैं, बात सबके समझ में आ रही होगी, क्योंकि carbon की चार वैलेंसी होती है, एक बॉन्ड ये बना, एक बॉन्ड ये, एक ये, एक ये, क्लियर है। यहाँ पर भी आपके चार हाइड्रोजन होंगे। तो ये सब आपके एलिसाइक्लिक, ये आपके सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और ये अनसैचुरेटेड, डबल बॉन्ड लगा दो, अनसैचुरेटेड हो गया। आई बात समझ में बेटा, सबके क्लियर हो गया तक बात। तो एलिसाइक्लिक क्या होते हैं ये सबके समझ में आ गया होगा। अब इसमें भी दो चीज़ होती हैं, होमो एलिसाइक्लिक या कार्बोसाइक्लिक एंड हेट्रो एलिसाइक्लिक। नाम से ही क्लियर हो गया, नहीं हुआ तो मैं हूँ करवाता हूँ अभी। वो कंपाउंड जिसमें रिंग में सिर्फ और सिर्फ carbon हो, अगर कोई रिंग है, कोई क्लोज चेन है और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ carbon है, तो वो क्या होगा? वो होगा आपका होमो एलिसाइक्लिक। होमो का मतलब सेम, सेम क्या होना चाहिए? Carbon only. अब देखो यहाँ पर ये आपका पूछ रहा है आपसे कि ये होमोसाइक्लिक है या हेट्रोसाइक्लिक, तो क्या बोलोगे? जल्दी बोलो, क्या बोलोगे इसको? होमोसाइक्लिक। अच्छा अब बताओ क्या है ये, यहाँ मैंने लिख दिया आपका एन एच टू। अब बताओ होमोसाइक्लिक है या हेट्रोसाइक्लिक? क्या कहा? हेट्रोसाइक्लिक। गलत जवाब बेटा, गलत जवाब। अब भी क्या होगा आपका ये होमोसाइक्लिक क्यों होगा? ये एन है, ठीक है, एन क्यों होगा आपका होमोसाइक्लिक? क्योंकि रिंग में अब भी carbon थे। रिंग के अंदर अगर सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ carbon है तो वो क्या होगा? होमोसाइक्लिक। लेकिन अगर रिंग के अंदर कोई दूसरा एटम आके बैठ जाता है तो उसको हम क्या बोलेंगे बेटा, जल्दी बता दो। उसको हम बोलेंगे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड। अगर रिंग में एक भी कोई दूसरा एटम है, जैसे कि यहाँ देखो नाइट्रोजन आ गया, रिंग में एक भी कोई दूसरा एटम है तो वो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड होगा। एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ये आपके हेट्रोसाइक्लिक। आई बात समझ में? बिल्कुल आ गई होगी, इतने तो तुम समझदार हो सब। नेक्स्ट पेज पर आते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो ये बात समझ में आ गया कि साइक्लिक क्या होते हैं। साइक्लिक दो टाइप के थे आपके, कौन कौन से थे बेटा? एक था आपका एलिसाइक्लिक, एक था एरोमेटिक। एलिसाइक्लिक दो टाइप के थे, होमो एलिसाइक्लिक और हेट्रो एलिसाइक्लिक। बात क्लियर हो गई। उसके बाद मैंने आपको यहाँ बताया था, क्या बताया था यहाँ पर हमने आपको बताया था एरोमेटिक। अब हम आते हैं एरोमेटिक पर, ठीक है। ये दो टाइप के थे, तो ये भी पीछे क्यों हटे, ये भी दो टाइप के होंगे। देखो ध्यान से, एरोमेटिक कंपाउंड कहाँ रुक गए भाई, आगे बढ़ो। एरोमेटिक कंपाउंड्स, एरोमेटिक कंपाउंड बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन अभी तुम ये ध्यान रखो। देखो मैं हमेशा क्लास में एक बात बोलता हूँ कि जो चीज़ तुम्हें यहाँ बताई जा रही है इस टाइम जिस पे फोकस करने के लिए बोला जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ उसी बात पर फोकस करो, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो अभी नहीं ना पढ़ा के आने वाले लेक्चर में आगे आएंगी। उसमें से एक ये है कि कौन से कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं, कौन से नॉन एरोमेटिक होते हैं, कौन से एंटी एरोमेटिक होते हैं। बट अभी नहीं पढ़ा रहे, आने वाले लेक्चर में कुछ दिनों में आपको यूट्यूब पर या एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। अब देखें आप, अभी बस ये ध्यान रखो, एरोमेटिक वर्ड बना है आपका aroma. Aroma means fragrant smell. अगर आपको अच्छी अच्छी खुशबू आ रही है किसी कंपाउंड में से, स्मेल आ रही है, तो वो क्या होगा? एरोमेटिक। बात समझ में आ गई? पढ़ लेना। अगर स्मेल आती है, अच्छी सी खुशबू आती है उसमें से, तो वो कंपाउंड आपका कौन सा होगा भाई? जल्दी बोलो, एरोमेटिक। अब एरोमेटिक भी दो टाइप के होते हैं, ये भी पीछे क्यों हटे। एक होते हैं बेंजेनॉइड, एक होते हैं नॉन बेंजेनॉइड, एक बेंजेनॉइड और एक नॉन बेंजेनॉइड। अब जिसको नहीं पता तो बहुत गलत बात है, पता होना चाहिए था ये। और मुझे कमेंट करके बताना, या अगर अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो कमेंट करके बताना, और अगर ऐप पे पढ़ रहे हो तो ऐप पे मुझे बताना कि ये चीज़ आपको कब से पता है कि इसको हम बेंजीन बोलते हैं। ये आपको टेंथ से पता है, या फिर ये आपको एट से पता है, या पैदा होते ही पता चल गया था, या आज पहली बार पता लग रहा है। C six H six, C six H six क्या होता है? बेंजीन। क्या होता है बेटा? सी सिक्स एच सिक्स, इसको बोलते हैं बेंजीन। ठीक है बेटा, C six H six benzene, ये एक एरोमेटिक कंपाउंड है। अगर रिंग में छः कंपाउंड है, देखो कंपाउंड बोल दिया मैंने, रिंग में अगर छः Carbon है और तीन बॉन्ड है तो वो आपका बेंजीन होगा, वो एरोमेटिक होगा। अगर सिक्स Carbon की रिंग है, ठीक है ना, कोई चार्ज की बात नहीं हो रही है, क्लोज रिंग की बात हो रही है, चार्ज नहीं बोल रहा मैं अभी, छह Carbon की रिंग है आपका और एक ही बॉन्ड है तो वो एरोमेटिक नहीं होगा, दो बॉन्ड है एरोमेटिक नहीं होगा, तीन है तो एरोमेटिक होगा। आई बात समझ में? क्लियर हो गया तक बात? तो जिसमें भी तुम्हें ये दिख गया, अब दिखेगा कैसे ये? ये कैसे दिखेगा किसी भी कंपाउंड में? ये दिखेगा आपको आंखों से। अगर आपकी आंखें सही काम कर रही होंगी तो आपको ये दिख जाएगा बेंजीन। तो अगर किसी भी कंपाउंड में बेंजीन दिख गया तो उसे हम बोलेंगे एरोमेटिक। एरोमेटिक तो वो होगा फिर, बात समझ में आ गई। और बेंजीन के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या होते हैं? सिर्फ और सिर्फ Carbon होते हैं। तो benzene is a homocyclic aromatic compound. क्या था आपका ये? होमोसाइक्लिक। जी हाँ, ये होमोसाइक्लिक भी था। होमोसाइक्लिक क्या था जल्दी बताओ, अभी बताया था वो जिसमें सिर्फ और सिर्फ Carbon हो। तो benzene is a homocyclic aromatic. अगर कोई कंपाउंड है जिसमें बेंजीन है तो वो एरोमेटिक भी है और होमोसाइक्लिक भी है, खत्म बात। अब देखो benzene is a homocyclic aromatic, toluene जहां बेंजीन दिख गया वो आपका एरोमेटिक और होमोसाइक्लिक भी, ये भी आपका ऑर्थोजाइलिन, नाम में क्या रखा है आगे पढ़ेंगे बताएंगे, ऑर्थो पैरा मेटा कब यूज होते हैं। ये भी क्या हो गया आपका बेंजीन दिख गया, एरोमेटिक भी है होमोसाइक्लिक भी है, ये भी आपका एरोमेटिक भी है होमोसाइक्लिक भी है, ये भी आपका एरोमेटिक भी है होमोसाइक्लिक भी है। आई बात समझ में सबके, क्लियर हो गए तक बात। तो बेंजीन दिख गया, अब इसमें एक ही बेंजीन था, अगर बेंजीन दिख गया तो वो आपका एरोमेटिक है, बेंजीनॉइड है। अभी देखो यहाँ दो बेंजीन है तो ये भी आपका बेंजीनॉइड है, एरोमेटिक है, होमोसाइक्लिक है, ये बाइसाइक्लिक हो गया, ऐसे ट्राइसाइक्लिक। ये नेप्थलीन होता है बेटा, नेप्थलीन जो आपका वॉश बेसिन में बॉल्स पड़ी होती है ना, ये वो है। एंथ्रासीन और फिनेंथ्रीन, बात समझ में आ गई। तो ये एरोमेटिक थे, बेंजीनॉइड थे, होमोसाइक्लिक थे, हैं भी। आई बात समझ में। नेक्स्ट कहानी पे आते हैं। नेक्स्ट कहानी हमारी है आपकी जी हाँ, नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक। इधर देखो ये साहब एजोलिन, इसमें आप काउंटिंग तो आती होगी, वन टू थ्री सबको काउंट कर लो। तो ये देखो ये वन, चलो लाल कलर से करते हैं, one two three four five six seven, कितने हैं इस रिंग में? छः तो नहीं है, कितने हैं फिर? सात हैं। तो ये बेंजीन तो होगा नहीं, तो ये एरोमेटिक तो है बट बेंजीन नहीं है इसके अंदर, तो ये क्या हो जाएगा? नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक। अच्छा ये बताओ तुम कि होमोसाइक्लिक है या हेट्रोसाइक्लिक? जल्दी बता बेटा, होमोसाइक्लिक या हेट्रोसाइक्लिक? जी हाँ बिल्कुल सही जवाब, ये आपका होमोसाइक्लिक ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि Carbon ही Carbon है। ये भी होमोसाइक्लिक होगा, क्यों होगा? Carbon ही Carbon है। नाम याद रखना, एजोलिन, ट्रोपोलोन, ये सब आपके होमोसाइक्लिक हैं, एरोमेटिक है, नॉन बेंजीनॉइड है। ऐसे ही देखो यहाँ पर एक कंपाउंड हमने लिखा आपके लिए, ये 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 भी आपका एरोमेटिक है, अगर अच्छा नहीं लग रहा तो अच्छे से लिख देते हैं थोड़ा। तो ये भी आपका क्या था बेटा? एरोमेटिक तो था, कैसे था मैंने बताया, अभी तुम्हें दिमाग नहीं लगाना इसके अंदर। ये आपका एरोमेटिक था, इसका नाम था आपका पिरिडीन, पायरिडीन बोलो या पिरिडीन बोलो, जो चाहो बोलो, ठीक है। ये आपका हो गया एरोमेटिक है, नॉन बेंजीनॉइड है क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन नहीं है, यहाँ पर Carbon नहीं है, नाइट्रोजन है, और ये हेट्रोसाइक्लिक भी है। आई बात समझ में? पिरिडीन इज अ एरोमेटिक, ये आपका एरोमेटिक है, ये आपका एरोमेटिक कंपाउंड है, कौन सा है? नॉन बेंजीनॉइड, नॉन बेंजीनॉइड और नॉन बेंजीनॉइड के साथ साथ ये आपका हेट्रोसाइक्लिक भी। बेटा अब तक हमने डिस्कस किया कि ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होते हैं और क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं इसके अंदर classification of carbon and hydrogen. तो बहुत ध्यान से आप ये बात समझें कि classification of carbon and hydrogen हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन है आपका वो है primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon and quaternary carbon. तो सुन लो ध्यान से, एक एग्जाम्पल आप देखें, जैसे मैंने यहाँ लिखा सी एच थ्री, ये लिखा मैंने सी एच टू, यहाँ पर लिखा मैंने सी एच और ये लिखा सी एच थ्री और यहाँ लिखा सी एच टू और ये लिखा सी एच थ्री और यहाँ पर लिखा सी एच थ्री और ये हो गया आपका सी एच टू और ये हो गया सी एच थ्री। तो आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा इसमें प्राइमरी Carbon कितने हैं, सेकेंडरी Carbon कितने हैं। तो बहुत ध्यान से सुन लो बेटा, क्या कहा मैंने, बहुत ध्यान से सुन लो।
वो carbon जो डायरेक्टली एक carbon से अटैच्ड होगा, carbon that directly attached with one carbon are called primary carbon. वो सारे carbon जो सिर्फ एक carbon से डायरेक्टली अटैच्ड हैं उनको हम बोलेंगे प्राइमरी carbon. और प्राइमरी carbon पर जो हाइड्रोजन होंगे उनको हम बोलेंगे प्राइमरी हाइड्रोजन। अब सुन लो ध्यान से, वो carbon जो डायरेक्टली दो carbon से अटैच्ड होगा उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी carbon, और सेकेंडरी carbon पर जो हाइड्रोजन होंगे उनको हम बोलेंगे सेकेंडरी हाइड्रोजन। वो carbon जो तीन carbon से अटैच्ड होगा उसको बोलेंगे टर्शियरी carbon. समझ में आई गई होगी बात। और जो चार से होगा उसको हम बोलेंगे क्वाटरनरी carbon. अब बहुत ध्यान से आप मेरी बात सुने, आपके ये सारी बात अभी क्लियर हो जाएगी। इस carbon को देखो बेटा, हम जानते हैं carbon के चार बॉन्ड होते हैं। ये जो तीन हाइड्रोजन है ये इस carbon से लगे हैं, तीन हाइड्रोजन इस carbon से लगे हैं। इस ये carbon डायरेक्टली इस carbon से अटैच्ड है। यहाँ पर आप दो हाइड्रोजन दिखा दो, उसके बाद ये यहाँ पर carbon, इस carbon से क्या लगा है बेटा, तीन हाइड्रोजन। अब यहाँ पर भी आपका एक हाइड्रोजन लगा है। फिर आपका ये carbon, इस carbon से दो हाइड्रोजन लगे हैं। अब देखो ध्यान से, ये carbon, इस carbon से आपका ये carbon और इस carbon से क्या लगे हैं बेटा, तीन हाइड्रोजन। इस carbon से carbon और यहाँ पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, समझ में आ रहा होगा सबके ये। अब यहाँ डायरेक्ट आपका सी, इस पे दो हाइड्रोजन थे, सबको देख रहे होंगे। यहाँ पर आपके तीन हाइड्रोजन हैं। तो बेटा बहुत ध्यान से आप देखो ये कहानी। अब देखो ये carbon डायरेक्टली कितने carbon से अटैच्ड है, ये carbon डायरेक्टली एक carbon से अटैच्ड है, तो इसको हम बोलेंगे प्राइमरी carbon. ये carbon डायरेक्टली एक carbon से अटैच्ड था। इस carbon को आप देखें, ये carbon डायरेक्टली दो carbon से अटैच्ड है, तो इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी carbon. ये carbon देखो ध्यान से अपनी आंखों से देखो इस carbon को, ये carbon डायरेक्टली तीन carbon से अटैच्ड है, ये carbon डायरेक्टली तीन carbon से अटैच्ड है, तो इसको हम बोलेंगे टर्शियरी carbon. ये carbon डायरेक्टली दो carbon से अटैच्ड है, एक यहाँ अटैच्ड और एक ये यहाँ, तो इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी carbon. इस carbon को आप बहुत ध्यान से देखें, ये carbon डायरेक्टली चार carbon से अटैच्ड है, इसको हम बोलेंगे क्वाटरनरी carbon. ये दो से अटैच्ड है सेकेंडरी carbon, और ये carbon सिर्फ और सिर्फ एक से ही अटैच्ड है, तो ये प्राइमरी carbon. इस carbon को देखो बेटा, ये carbon भी कितने से अटैच्ड है, सिर्फ एक से, तो ये भी प्राइमरी carbon, ऐसे ये भी प्राइमरी carbon और ये भी प्राइमरी carbon. अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई बताओ इसके अंदर carbon हाइड्रोजन की बात हो रही है, प्राइमरी carbon कितने हैं, सेकेंडरी carbon कितने हैं, टर्शियरी carbon कितने हैं, क्वाटरनरी carbon कितने हैं, तो तुम्हें क्या करना है बेटा, तुम्हें सिर्फ और सिर्फ आंखों का इस्तेमाल। अब देखो यहाँ पर ये एक प्राइमरी carbon हो गया, दो प्राइमरी carbon, तीन, चार, पाँच, तो यहाँ पर पांच प्राइमरी carbon हैं। प्राइमरी carbon कितने थे बेटा, पांच।
एक प्राइमरी carbon पर तीन हाइड्रोजन, काउंटिंग तो आती होगी तो काउंट कर लो, एक दो तीन, इसमें भी एक दो तीन, हर एक प्राइमरी carbon पर तीन हाइड्रोजन है, एक पे तीन है तो पांच पे कितने होंगे बेटा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। क्लियर हो गई यहाँ तक बात, बहुत अच्छी बात। अब पूछा जा रहा है कि सेकेंडरी carbon कितने हैं, तो देखो ये carbon सेकेंडरी है, ये carbon सेकेंडरी है, ये carbon सेकेंडरी है, तो सेकेंडरी carbon कितने हैं बेटा, सेकेंडरी carbon है तीन, और एक सेकेंडरी carbon पर दो हाइड्रोजन होते हैं, तीन पर कितने हो गए, छः। आपसे पूछा जा रहा है कि अब इसके अंदर टर्शरी carbon कितने हैं, टर्शरी carbon सिर्फ और सिर्फ एक है, एक टर्शरी carbon, और टर्शरी carbon पर एक ही हाइड्रोजन होता है। पूछा जा रहा है क्वाटरनरी carbon कितने हैं, एक। ये carbon चार से अटैच था तो ये क्वाटरनरी carbon. क्या क्वाटरनरी हाइड्रोजन होगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि चारों बॉन्ड तो carbon से लग गए, अब हाइड्रोजन कहाँ लगेगा? आई बात समझ में? एक एग्जाम्पल आप और समझें इसका, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये भी, बहुत ध्यान से समझना बेटा। हमने यहाँ पर लिखा आपका सी एच थ्री, यहाँ पर लिखा मैंने सी एच टू, और यहाँ पर लगा दिया मैंने होल ट्वाइस। अब देखो यहाँ लिखा मैंने सी एच और ब्रैकेट में लगा दिया यहाँ पर सी एच थ्री, फिर मैंने यहाँ लिखा सी एच टू और ये लिखा सी, और यहाँ पर ब्रैकेट में लिख दिया सी एच थ्री का whole thrice, C H three का होल थ्राइस। अब बहुत ध्यान से सुनो और समझो बात को। देखो यहाँ पर ये था आपका, इसको हम बनाएंगे कैसे, ये आपका सी एच थ्री, अगर सी एच टू तुम्हें दिख जाए, क्या कहा मैंने, अगर सी एच टू तुम्हें दिख जाए, दिख जाएगा आंखों से, आंखें सही काम कर रही होंगी तो दिख ही जाएगा। तो सी एच टू यहाँ पर दो तीन चार जितने भी होंगे वो सब रिपीटेशन होंगे। सी एच टू ऑलवेज क्या होगा बेटा, रिपीटेशन। सी एच टू की सी एच टू कितनी बार लिखा है, दो बार, तो दो बार सी एच टू को लगा दो। बात समझ में आ गई। सी एच टू हमेशा रिपीटेशन होगा, वो चेन के बीच में आ जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखो, अगर ब्रैकेट में सी एच टू के अलावा कुछ भी है, क्या कहा मैंने, अगर ब्रैकेट में सी एच टू के अलावा कुछ भी है तो वो क्या होगा बेटा, वो रिपीटेशन नहीं होगा। उन सारे ब्रैकेट को छोड़ दो, इसको छोड़ दो। अब यहाँ तुमने लिखा सी एच टू, ये ब्रैकेट था, इस ब्रैकेट को भी तीनों को छोड़ दो। अब ध्यान से देखो, क्या इसकी वैलेंसी पूरी है, क्या इस carbon की वैलेंसी पूरी है बेटा? नहीं है। इस पे सिर्फ तीन बॉन्ड बने हैं, एक बॉन्ड ये, एक बॉन्ड ये और एक हाइड्रोजन का, इसके सिर्फ तीन बॉन्ड हैं। तो ये जो सी एच थ्री है ये यहाँ लगा दो, बात समझ में आ गई? सी एच थ्री जब भी होगा वो वैलेंसी को सेटिस्फाई करेगा। सुन लो कान खोल के, सी एच थ्री जब भी होगा क्या करेगा? वैलेंसी को सेटिस्फाई। यहाँ तीन सी एच थ्री हैं, एक सी एच थ्री यहाँ लगा दिया, एक सी एच थ्री यहाँ लगा दिया, एक सी एच थ्री यहाँ लगा दिया, तो तीनों सी एच थ्री लग गए। इसने क्या करा? वैलेंसी को सेटिस्फाई कर दिया। अब देखो ये carbon डायरेक्टली एक carbon से अटैच प्राइमरी carbon, ये carbon दो से अटैच सेकेंडरी carbon, ये carbon दो से अटैच सेकेंडरी carbon, ये कितने से अटैच है बेटा? तीन से अटैच है टर्शरी, ये दो से अटैच सेकेंडरी, ये चार से क्वाटरनरी, ये एक से प्राइमरी, ये एक से प्राइमरी, ये एक से प्राइमरी, ये एक से प्राइमरी। तो ये बात आपके समझ में आ गई होगी कि कितने प्राइमरी carbon है इसमें और कितने सेकेंडरी carbon है। हम बात करें अगर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी, और यहाँ लिख दें carbon, यहाँ लिख दें हाइड्रोजन, तो प्राइमरी carbon कितने हुए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। प्राइमरी carbon पाँच हुए, एक carbon पर तीन हाइड्रोजन है तो प्राइमरी हाइड्रोजन पंद्रह हो गए। सेकेंडरी carbon एक, दो, तीन, सेकेंडरी carbon कितने हो गए? तीन हो गए, एक, दो और ये तीन, तो कितना हो गया बेटा? प्राइमरी पाँच ही हुए थे ना? हाँ पाँच ही हुए थे। कितने हुए? तीन, मतलब और एक सेकेंडरी पे दो हाइड्रोजन होते हैं, छः हो गए। टर्शरी कितना था बेटा? टर्शरी एक था, एक एक, क्वाटरनरी एक, जीरो। तो ये बात समझ में आपकी आई गई होगी। तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी वाला खेल समझ में आपके आ गया होगा। अगला खेल खेलते हैं अब हम, मतलब अगले क्लासिफिकेशन पे आते हैं, और नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हमारा है alpha, beta, gamma, delta, carbon and hydrogen. तो कान खोल कर सुन लो, क्या कहा मैंने? कान खोल कर सुन लो। अब सुनो ध्यान से, वो carbon जो डायरेक्टली, सुने आप, carbon that directly connect with functional group, multiple bonded carbon, यहां से लेके यहां तक आप इसको छोड़ दो, जो बच्चे टेंथ वाले हैं उसको यहां तक आप छोड़ दें, ठीक है, इसको आप काट दें, ये ना लिखें फिलहाल, आप आप बस इतना लिखें, वो carbon जो डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से लगा होगा, वो carbon जो डायरेक्टली किससे लगा होगा? Functional group. Functional group क्या होता है? अगर अभी नए नए टेंथ में आए हो तो शायद ना पता हो, अगर ये वीडियो एक बार क्लास में पढ़ने के बाद देख रहे हो तो बात तुम्हें पता होगी। तो सुनो ध्यान से, फंक्शनल ग्रुप जैसे OH लगा दो, ये एक फंक्शनल ग्रुप है। फंक्शनल ग्रुप होते क्या है हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तुमने यहाँ पर COH लगा दिया, ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है। तुमने क्या करा, तुमने यहाँ पर CHO लगा दिया, ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है। तुमने NH2 लगा दिया, ये भी एक फंक्शनल ग्रुप है। अब सुन लो ध्यान से मैंने क्या कहा, वो carbon जो डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से लगा होगा, C H three C H two C H यहाँ लगाया मैंने ओ एच ये क्या था? ये था फंक्शनल ग्रुप। वो carbon जो डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से लगा होगा, उस carbon को हम क्या बोलेंगे बेटा? उस carbon को हम बोलेंगे अल्फा carbon. ये फंक्शनल ग्रुप था। फंक्शनल ग्रुप अगर नहीं पता क्या होता है तो कोई बात नहीं, सिर्फ सुन लो मेरी बात। वो carbon जो डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप से लगा होगा उसको हम बोलेंगे अल्फा carbon. जो अल्फा से लगा होगा उसको बोलेंगे बीटा carbon, जो बीटा से लगा होगा उसको बोलेंगे गामा carbon. क्लियर? अब ये देखो, ये भी अल्फा से लगा है तो बीटा, ये बीटा से लगा है तो गामा। तो बात समझ में आ गई। वो carbon जो फंक्शनल ग्रुप से लगा होगा अल्फा carbon, जो अल्फा से लगा होगा बीटा carbon, और जो बीटा से लगा होगा, जल्दी बोलो, गामा carbon. अब जो गामा से भी लगा होगा, गामा से भी लगा होगा वो क्या होगा आपका? Delta carbon. Delta carbon लिखा हुआ है, कोई बात नहीं। अब सुनो यार ध्यान से, और क्या लगवाया मैंने, इसको ध्यान से देखो बिल्कुल आंखें खोल के। बच्चों को यहाँ गलती हो जाती है, लेकिन गलती नहीं होनी चाहिए। ये डबल बॉन्ड है, कितना बॉन्ड है? डबल बॉन्ड। इनके बीच में क्या है? डबल बॉन्ड। पता होगा, नहीं पता देख लो, ये डबल बॉन्ड था आपका। अब ये डबल बॉन्ड वाले carbon है दोनों, डबल बॉन्ड वाले carbon, डबल बॉन्ड वाले carbon अल्फा बीटा नहीं होते। सुन लो ध्यान से, डबल बॉन्ड वाले carbon अल्फा बीटा नहीं होंगे। डबल बॉन्ड वाले carbon से जो carbon लगा होगा, डबल बॉन्डेड carbon से जो carbon अटैच्ड होगा उसको हम बोलेंगे अल्फा carbon. और हमें पता है अल्फा से जो लगा होता है वो बीटा। आई बात समझ में आई तो मुंडी हिलाओ ऐसे, नहीं आई तो ऐसे हिलाओ। क्या कहा? नहीं आई तो सुनो ध्यान से। यहाँ क्या लिखा था हमने? Carbon that directly connect with functional group और मल्टीपल बॉन्डेड carbon. मैंने ये नहीं कहा कि multiple bond, multiple bonded carbon, multiple bond बोले तो बेटा डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड। ये डबल बॉन्ड हो गया, इसको ये मल्टीपल बॉन्ड हो गया। सिंगल बॉन्ड, सिंगल से ज्यादा जो भी होगा वो मल्टीपल। मल्टीपल बॉन्ड वाला carbon है ये, डबल बॉन्ड से ही carbon लगा है। अब इस carbon से जो carbon लगा होगा वो अल्फा carbon, अल्फा से जो लगा होगा बीटा carbon. तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आ ही गई होगी कि प्राइमरी carbon क्या होता है, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी और अल्फा बीटा गामा carbon क्या होते हैं। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं और हम डिस्कस करेंगे, क्या डिस्कस करेंगे बेटा, और हम डिस्कस करेंगे कि कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम कैसे लिखते हैं। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ख्याल रखें। चलो अल्लाह हाफिज़।